Welcome to next exam. आज है 10 मार्च 2023 और 10 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में नो स्मोकिंग डे कब मनाया गया है? तो अभी 8 मार्च को नो स्मोकिंग डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में मार्च के दूसरे बुधवार को नो स्मोकिंग डे मनाया जाता है और इस बार मार्च का दूसरा बुधवार 8 मार्च को पड़ा, इसीलिए 8 मार्च को नो स्मोकिंग डे मनाया गया। स्मोकिंग यानी कि धूम्रपान से होने वाले जो हानिकारक प्रभाव हैं उनके बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है। तो इस बार 8 मार्च को नो स्मोकिंग डे मनाया गया है। वैसे 8 मार्च को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया था। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया था। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया गया और 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है और इस बार 8 मार्च को ही नो स्मोकिंग डे मनाया गया है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शेख मोहम्मद को कहां का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? तो अभी कतर के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी। इनका पूरा नाम है शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी। इनको अभी कतर का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं शेख मोहम्मद अब्दुल रहमान अल थानी। क्या नाम है इनका? शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी।
अब ये कतर के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं तो ये है मैप में कतर। कतर की कैपिटल क्या है? दोहा। कतर की करेंसी क्या है? कतरी रियाल। और कतर के अब नए प्रधानमंत्री तो यही बन गए हैं, शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी। अच्छा, कल मैंने आपको बताया था कि शेख अहमद नवाफ अल अहमद अल सबा को कुवैत का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। एक्चुअल में होता क्या है, जनरली इतने बड़े नाम याद नहीं होते, तो इनको थोड़ा सा ट्रिक बना के आप याद कर लिया करो। जैसे नवाब, नवाफ है, लेकिन आप जनरली बोलचाल में नवाब यूज करते हो, तो ऐसे आप अपने माइंड में ट्रिक बना लो कि नवाब अल अहमद कुवैत के प्रधानमंत्री बने हैं। इस टाइप की कोई भी आप ट्रिक बना सकते हो जिससे कि ये आपको याद हो जाए। अच्छा, वान थुओंग वियतनाम के नए राष्ट्रपति बने हैं। बोला टिनुबू नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। निकोस क्रिस्टोडोलाइट्स ये साइप्रस के नए राष्ट्रपति बने हैं। डोरिन रेसेनको माल्डोवा का नया प्रधानमंत्री चुना गया। मैनुएला रोकाबोटे इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त हुई हैं। और चेक गणराज्य के नए राष्ट्रपति पेट्र पावेल बने हैं। ये अभी नए राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री हैं, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पांचवा आसियान भारत व्यापार सम्मेलन 2023 कहां हुआ है? तो ये मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर में हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आसियान यानी कि association of South East Asian nation, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? जकार्ता में। अब ये सम्मेलन मलेशिया में हुआ है तो ये है मैप में मलेशिया। मलेशिया की कैपिटल क्या है? कुआलालंपुर। मलेशिया की करेंसी क्या है? मलेशियन रिंगिट। और मलेशिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? अनवर इब्राहिम। कौन है? अनवर इब्राहिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भुमचू उत्सव कहां संपन्न हुआ है? तो भुमचू उत्सव ये अभी सिक्किम में संपन्न हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये सिक्किम में तासीदिंग मठ में मनाया जाता है भुमचू उत्सव। और इसमें एक रस्म होती है, पवित्र जल से भरे बर्तन को खोला जाता है। तो भुमचू उत्सव अभी सिक्किम में संपन्न हुआ है। अब सिक्किम तो ये है मैप में सिक्किम। सिक्किम की कैपिटल क्या है? गंगटोक। सिक्किम के प्रेजेंट टाइम पे चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रेम सिंह तमांग। और सिक्किम के गवर्नर कौन है? लक्ष्मण आचार्य। कौन है? लक्ष्मण आचार्य। अभी सिक्किम के मुख्यमंत्री ने मेरो रुख मेरो संतति नामक पहल शुरू की। सिक्किम सरकार ने अम्मा और बहनी योजना की पहल की है। सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री बेबी गुरुंग का निधन हुआ है और 16 मई को सिक्किम स्थापना दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्रामीण ऋण उत्पाद पेश करने के लिए किस बैंक ने आईटीसी के साथ साझेदारी की है? तो ग्रामीण ऋण उत्पाद पेश करने के लिए अभी एक्सिस बैंक ने आईटीसी के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब एक्सिस बैंक इसकी स्थापना कब हुई? 1993 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? अमिताभ चौधरी। कौन है? अमिताभ चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं को सेना में आने की अनुमति दी गई है? तो अभी कोलंबिया में 25 वर्षों में पहली बार महिलाओं को सेना में आने की अनुमति दी गई। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। एक्चुअल में कोलंबिया में क्या है, 18 वर्ष से लेकर 24 वर्ष तक के पुरुषों को अनिवार्य रूप से सेना में जाना होता है। अब ये 25 वर्षों में पहली बार हुआ है कि कोलंबिया में महिलाओं को भी सेना में एंट्री दी गई। अच्छा, कोलंबिया आप मैप में साउथ अमेरिका में देखो, ये है कोलंबिया। कोलंबिया की कैपिटल क्या है? बोगोटा। कोलंबिया की करेंसी क्या है? कोलंबियन पैसो। और कोलंबिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Gustavo Petro। कौन है? Gustavo Petro. Next question है, हाल ही में किसे प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 के विजेता के रूप में चुना गया? तो प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 के विजेता के रूप में अभी सर डेविड चिपरफील्ड को चुना गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वास्तुकला के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान है और इससे अभी सर डेविड चिपरफील्ड को सम्मानित किया गया है। आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं सर डेविड चिपरफील्ड, ये एक आर्किटेक्ट हैं। अच्छा, अभी 2023 का मार्कोनी पुरस्कार हरि बालकृष्णन ने जीता। एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब सज्जन जिंदल ने जीता। यूनेस्को शांति पुरस्कार से एंजेला मर्केल को सम्मानित किया गया और राखी कपूर ने नाउ यू ब्रीथ के लिए गोल्डन बुक्स अवार्ड 2023 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडियन फार्मा फेयर के आठवें संस्करण की मेजबानी कौन करेगा? तो अभी Uttar Pradesh Indian pharma fair के आठवें संस्करण की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में ये आठवां संस्करण होगा। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और जब भी मैं आपको लखनऊ के बारे में बताता हूं, हमेशा बताता हूं कि लखनऊ है गोमती नदी के किनारे स्थित। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। जनरली शहरों का नाम देकर पूछ लेते हैं कि ये किस नदी के किनारे स्थित है, तो लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है। 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया गया। उत्तर प्रदेश सरकार प्रकृति और पक्षी महोत्सव के सातवें संस्करण की मेजबानी करेगी।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लड़कियों के लिए आरोहिणी पहल प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने बीएफएस वैश्विक संयुक्त वीजा आवेदन केंद्र का उद्घाटन किया। उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में अट्टुकल पोंगल धूमधाम से मनाया गया है? तो अभी केरल में अट्टुकल पोंगल ये धूमधाम से मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये महिलाओं पर केंद्रित त्योहार है और इसे अट्टुकल भगवती मंदिर में मनाया जाता है। तो अभी ये केरल में मनाया गया है। अब केरल तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान ने ही अभी केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। केरल में मंदिर में अनुष्ठान कर्तव्यों को पूरा करने के लिए रोबोटिक हाथी पेश किया गया। मैनहोल साफ करने के लिए रोबोटिक स्कैवेंजर्स का उपयोग करने वाला पहला राज्य केरल बना है। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट केरल हाईकोर्ट बना है। अच्छा, केरल में अनाईमुड़ी शोला नेशनल पार्क है, मत्तिकेट्टम शोला नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है और पंबड़म शोला नेशनल पार्क है। केरल में शांत घाटी है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर में कहां सबसे ऊंचा प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ध्वज लगाया गया है? तो जम्मू कश्मीर का एक पहाड़ी जिला है डोडा, यहां पर सबसे ऊंचा प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ध्वज लगाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इस राष्ट्रीय ध्वज का ध्वजदंड यानी कि जो खंबा है वो 100 फीट ऊंचा है, तो इसे अभी डोडा जिले में लगाया गया। अच्छा, जम्मू कश्मीर की बात है तो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस श्रीनगर से शुरू हुई। पर्यटन मंत्रालय ने जम्मू में पहली स्नो मैराथन आयोजित की है। बेस्ट एडवेंचर टूरिस्ट डेस्टिनेशन का अवार्ड जम्मू कश्मीर को मिला है। भारत में जम्मू कश्मीर में पहली बार लिथियम के भंडार मिले हैं और भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में खुला है। जम्मू कश्मीर में डल झील है, बुलर झील है, दच्चीग्राम नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है। इतना आप जम्मू कश्मीर के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अफगानिस्तान पर मध्य एशिया जॉइंट वर्किंग की पहली बैठक कहां आयोजित हुई है? तो अफगानिस्तान पर मध्य एशिया जॉइंट वर्किंग ग्रुप की पहली बैठक अपने देश भारत में आयोजित हुई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इसमें किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, इन सभी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार रोजाना यूपीआई लेन देन कितने प्रतिशत बढ़कर 36 करोड़ हुआ है? तो अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग डेली यूपीआई लेन देन 50% बढ़कर 36 करोड़ रुपए हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 5 दिवसीय यसांग उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो अभी मणिपुर में 5 दिवसीय यसांग उत्सव शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इसे यसांग भी कहते हैं और योसांग भी कहते हैं। ये अभी मणिपुर में शुरू हुआ है। अब मणिपुर तो ये है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह। और मणिपुर की प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? अनसुईया उइके। अच्छा, मणिपुर में एक इंपोर्टेंट नेशनल पार्क है, उसका नाम क्या है? केबुल लमजाओ नेशनल पार्क। इसे केबुल लमजाओ नेशनल पार्क भी कहते हैं। ये मणिपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो को भारत और किस देश द्वारा संयुक्त रूप से विकसित निसार उपग्रह मिला है? तो निसार उपग्रह अभी भारत और अमेरिका ने संयुक्त रूप से विकसित किया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, अमेरिका की जो स्पेस एजेंसी है उसका नाम क्या है? नासा। और इंडिया की स्पेस एजेंसी क्या है? इसरो। तो इन दोनों को मिला के बना NISAR, N I S A R, NISAR. तो भारत और अमेरिका ने मिलकर ये पृथ्वी अवलोकन उपग्रह निसार डेवलप किया है। ये अभी इसरो को मिला है। अब अमेरिका, तो अमेरिका और इंडिया के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। अमेरिका ने ईरान पर तेल और पेट्रोकेमिकल से संबंधित नए प्रतिबंध लगाए हैं। 2023 अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचकांक में अमेरिका टॉप पर रहा है। जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला अमेरिका का पहला शहर सिएटल बना है और अमेरिका के वैज्ञानिकों ने नए क्वासी क्रिस्टल की खोज की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया? तो अभी अरुण सुब्रमण्यम को न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं अरुण सुब्रमण्यम। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में सेवलॉन इंडिया ने किसे दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर बनाया है? तो अभी सेवलॉन इंडिया ने सचिन तेंदुलकर को दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर बनाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 2023 बहरीन ग्रैंड प्रिक्स जीता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.